गण अर्थात सेवक और ईश देवता, जो सेवकों के सेवक हैं के अग्रणी हैं, वो हैं गणेश। गणपति जी संदेश देते हैं किस प्रकार से हमें बड़े कान रखने चाहिए, किस प्रकार से जो श्रवण शक्ति है, भगवान की जो प्रथम भक्ति है वो श्रवण करने की है। दूसरों की आदत सुनने की सुनने की आदत जीवन में डालनी चाहिए। बोलने को कम करना चाहिए, सुनना अधिक चाहिए, तभी हम लाभान्वित होते हैं। बड़ा पेट संदेश देता है कि बड़ी से बड़ी बातों को आप पचा लें, धैर्य रखें। एकदम से हड़बड़ाहट में, पेशेंस में जो आजकल लड़ाई झगड़े होते हैं, इसकी निंदा वहाँ कर दी, वो बात कर दी, आपकी वाणी पे कंट्रोल नहीं रहा। वो जो पेट संकेत दे रहा है कि बड़ी से बड़ी बातों को आप पचा जाएं। और साथ के साथ चूहे की सवारी करते हैं, मूसक की सवारी करते हैं। मूसक तर्क जो करता है, किस प्रकार से उसकी एनर्जी लेवल होता है, किस प्रकार से बड़े से बड़े चीज़ों को कुतर जाता है। तो तर्क शक्ति के दाता हैं गणपति जी। और एक संदेश और गणपति जी देते हैं, माता पिता की सेवा संसार में उनसे बड़ी सेवा किसी की नहीं है। तो जो व्यक्ति माता पिता की सेवा करता है, जीवन में उनको देवता मानता है, अपने कर्तव्यों का पालन करता है, वह जगत में पूजनीय ही हो जाता है। उसका मान सम्मान यश कीर्ति में वृद्धि होती है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं TheNewswalaNetwork और मैं हूं आपके साथ हेमंत। इस समय हम लोग मौजूद हैं श्री बालाजी ज्योतिष अध्यात्म केंद्र पर, जिसके फाउंडर हैं आचार्य रजनीश शास्त्री जी और अर्चक पुरोहित महासभा के भी अध्यक्ष हैं। और अब हम आगे की अपडेट लेंगे, आगे क्या रहने वाला है और क्या आप लोगों के लिए कुछ खास है। और सबसे पहले स्वागत आपका TheNewswalaNetwork में, और हमें समय देने के लिए आपने व्यस्त कार्यक्रमों में से हमें समय देते हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका सबसे पहले। और हमारे दर्शकों को अपडेट दीजिए कि क्या आगे रहने वाला है और क्या लोगों को करना है एक्चुअली।
जी धन्यवाद हेमंत जी और द न्यूज़ वाला के सारे दर्शक जो हमें देख पा रहे हैं, सभी को जय श्री राम। आपके माता पिता गुरुजनों को प्रणाम करता हूँ और माँ भारती को प्रणाम करते हुए, जिस प्रकार से आप ये धर्म ज्ञान अध्यात्म की जानकारी जन जन तक पहुँचाने का कार्य करते हो, उसके लिए आपको बहुत बहुत साधुवाद। और इसी क्रम में, इसी श्रृंखला में अब जो हमारे पर्व और त्यौहार आने वाले हैं, इसमें से प्रथम जो पर्व हमारा माना जाएगा गणेश चतुर्थी का, जो कि 10 सितंबर को है। और 10 सितंबर से लेकर 19 सितंबर तक निरंतर यह पर्व और यह उत्साह चलेगा, जिसे लेकर के भक्तों में बड़ा उत्साह रहता है। और हर बरस हम लोग भी कई संगठनों से जुड़े हैं, गणेश उत्सव, गणेश संघ से। आ, लेकिन इस बार जैसा कोरोना का भय भी रहा, पिछले दो सालों से तो निरंतर यह रहा। और इस बार भी बहुत अधिक इस प्रकार मैं भक्तों से यही निवेदन करूंगा कि बहुत अधिक भीड़ भाड़ न करें और उत्सव को लेकर के बड़े सचेत रहें। भगवान गणपति जी और जो रिद्धि सिद्धि के दाता हैं, और भगवान गणपति जी का पूजन अर्चन क्यों कहा किया जाता है, यह हमारी जनरेशन को, हमारी यूथ को इसकी जानकारी होनी चाहिए। गण अर्थात सेवक और ईश देवता, जो सेवकों के सेवक हैं के अग्रणी हैं, वो हैं गणेश। गणपति जी संदेश देते हैं किस प्रकार से हमें बड़े कान रखने चाहिए, किस प्रकार से जो श्रवण शक्ति है, भगवान की जो प्रथम भक्ति है वो श्रवण करने की है। दूसरों की आदत सुनने की सुनने की आदत जीवन में डालनी चाहिए। बोलने को कम करना चाहिए, सुनना अधिक चाहिए, तभी हम लाभान्वित होते हैं। बड़ा पेट संदेश देता है कि बड़ी से बड़ी बातों को आप पचा लें, धैर्य रखें। एकदम से हड़बड़ाहट में, पेशेंस में जो आजकल लड़ाई झगड़े होते हैं, इसकी निंदा वहाँ कर दी, वो बात कर दी, आपकी वाणी पे कंट्रोल नहीं रहा, वो जो पेट संकेत दे रहा है कि बड़ी से बड़ी बातों को आप पचा जाएं। और साथ के साथ चूहे की सवारी करते हैं, मूसक की सवारी करते हैं। मूसक तर्क जो करता है, किस प्रकार से उसकी एनर्जी लेवल होता है, किस प्रकार से बड़े से बड़े चीज़ों को कुतर जाता है। तो तर्क शक्ति के दाता हैं गणपति जी। और एक संदेश और गणपति जी देते हैं, माता पिता की सेवा संसार में उनसे बड़ी सेवा किसी की नहीं है। तो जो व्यक्ति माता पिता की सेवा करता है, जीवन में उनको देवता मानता है, अपने कर्तव्यों का पालन करता है, वह जगत में पूजनीय ही हो जाता है। उसका मान सम्मान यश कीर्ति में वृद्धि होती है। तो गणपति जी से हमें यह सारी चीज़ों का ज्ञान लेना है, उस गणेश तत्व को अपने अंदर धारण करना है, तभी इन त्योहारों की सार्थकता सिद्ध होती है। दूसरा यह है कि यह जो पक्ष आ रहा है, जो कि आठ तारीख से प्रारंभ होने जा रहा है, आठ तारीख से लेकर उन्नीस सितंबर तक, इसमें ये त्रयोदश दिन, तेरह दिन का पक्ष माना जाएगा। तेरह दिन का जो पक्ष माना जाता है वो अशुभकारी होता है, विध्वंसकारी होता है। महाभारत काल के समय भी तेरह दिन का पक्ष पड़ा था, तेरह दिन तक यह युद्ध हुआ था। तो यह पूरे तेरह दिन का जब पक्ष आता है तो पूरे भूगोल को ही बदल दिया करता है। तो यह जो दिन रहेंगे तेरह दिन का, इसमें विशेष कोई नवीन कार्य न करें, कोई मांगलिक कार्य न करें, बहुत लंबी यात्राओं से बचें।
क्योंकि तेरह दिन का जो पक्ष रहेगा, तेरह दिन का पक्ष शुभ नहीं माना जाता। इसमें दो तिथियाँ घट रही हैं, प्रतिपद प्रतिपदा तिथि का लोप हो रहा है, एक त्रयोदशी तिथि का लोप हो रहा है। तो तेरह दिन का जो पक्ष रहेगा यह अच्छा नहीं माना जाता, पूरी भौगोलिक स्थिति जो है वो बदल दिया करता है पूरे संसार की। तो इसलिए मेरा निवेदन है कि इन तेरह दिनों में कोई मुंडन संस्कार है, कोई ऐसा नवीन कार्य है, कोई भूमि संबंधी है, तो उस कार्य को रोक करके आप नवरात्रि के समय या आगे करें। तो यह जो दिन रहे इसमें विशेष सावधानी रखें।
ये पूरी अपडेट दे दी, लेकिन मैं जानना चाहूँगा गणेश चतुर्थी जब सेलिब्रेट करते हैं तो उसमें कलर का बहुत यूज़ करते हैं, एक दूसरे को कलर लगाते हैं, वो मैं जानना चाहूँगा उसके पीछे एक एम क्या रहता है, उद्देश्य क्या रहता है जो कलर एक दूसरे को लगाया जाता है, क्योंकि कई लोग बोलते हैं भाई ये तो होली पे लगाया जाता है, तो मैं ये जानना चाहूँगा।
देखिए, जीवन में रंगों का बड़ा महत्व है। ज्योतिषीय दृष्टि से भी बहुत आपने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा। ज्योतिषीय दृष्टि से भी रंगों का बहुत महत्व है। मैं बताना चाहूँगा, जब भी हम गणेश उत्सव मनाएं, काले रंग से और नीले रंग से विशेष परहेज करें, वो बिल्कुल प्रयोग ना करें। लाल रंग जो हमारे एनर्जी लेवल को बढ़ाता है, शुभता का प्रतीक है, मंगलता का प्रतीक है। पीला रंग भी इसी प्रकार से है। तो ये जो उत्साह रहता है, गणेश जो एक पर्व है, भगवान गणेश जी का जो जन्म जन्म है, भाद्रपद में शुक्ल पक्ष चतुर्थी तिथि को माना जाता है, जिसे लोग अमूमन अपने घर में ही त्यौहार को मनाते थे या मंदिरों में मनाया जाता था। लेकिन यह जो इसको गणेश उत्सव का रूप जब दिया गया, बाल गंगाधर तिलक जी ने सन अठारह सौ तिरानवे में अंग्रेजों के खिलाफ लोगों को जोड़ने का कार्य किया था धर्म के माध्यम से, और उसमें गणेश उत्सव जो महाराष्ट्र में गणेश उत्सव की नींव रखी थी, जिसमें बहुत सारे लोग एकत्रित हुए धर्म के माध्यम से, लोगों ने उनकी, उनकी बात को सुना, जोड़ने का कार्य किया, क्योंकि जो भी पर्व है, त्यौहार है, एक दूसरे को जोड़ने का कार्य करता है। तो उसमें एक उत्साह जो रंगों का महत्व होता है, एक एनर्जी जो हमारा बढ़ाता है, एक उत्साह बढ़ाता है, उमंग तरंग का प्रतीक है। तो इसलिए रंगों का हम लोग प्रयोग करते हैं। लेकिन मैं देखता हूँ अपने यूथ को, युवाओं को, बहुत सारे लोगों को जो गणेश उत्सव के आड़ में गलत करते हैं, वो थोड़ा बचें। उनको कहना चाहूँगा मैं, वो थोड़ा बचें। भगवान का पूजन आराधन है, आपकी मस्ती के लिए नहीं है, आपके डांस के लिए नहीं है। इनको आप धर्म के रंग को खराब न करें। जो धर्म रंग है, जो आध्यात्मिक रंग है, इसमें अपने चाल चरित्र को आप अच्छा रखें। कोई नशे में, कोई इस प्रकार से भड़काऊ वस्त्र आदि पहन करके और केवल ऐसे अश्लील जो भोंडे नृत्य हैं उसको ना करें, क्योंकि भगवान का नाम है। तो आपको जीवन भर इस बात का पछतावा रहेगा, आपको जीवन में जो उन्नति प्रगति मिलनी चाहिए उसमें कहीं ना कहीं कमी आएगी।
कमी आएगी। मेरा आखिरी सवाल, लोगों के लिए कोई मैसेज? इतना अपडेट हमने दे दिया है और जितने अपडेट होते हैं हम आपसे लेते रहते हैं, तो लोगों के लिए इस बार क्या विशेष मैसेज आपकी तरफ से?
विशेष मैसेज मैं अपने युवाओं को यही कहना चाहता हूँ कि अगर कोई कुमार की ओर चलने का कार्य करता है धर्म की आड़ में, विशेषतः जैसे हम देखते हैं गणेश उत्सव में भी लोग जो कुछ युवा है जो धर्म का नाम लेकर के उसको ख़राब करने का कार्य करते हैं, वो चाहे नशे में हो, वो चाहे किसी और रूप में हो या अश्लील नृत्य आदि कर, करने पर और केवल गणपति बापा मोरिया बोल करके इस प्रकार का कार्य करते हैं, उससे सावधान रहें। कभी भी देव स्थानों पर, भगवान के इन जगहों पर ऐसा नहीं करना चाहिए बिल्कुल भी। आपको जीवन भर इसका दंड भुगतना पड़ेगा। इसलिए यदि आपको कोई भी मस्ती करनी है, आपको कोई नशा करना है, आप उन चीज़ों से दूर रहें। धर्म के बीच में आकर के आप इस तरह न करें और बहुत अच्छे चलें। जब भी आप अपनी मर्यादा पे अपने धर्म की ओर आगे जाते हैं तो हंड्रेड परसेंट आप आगे बढ़ते हैं। आपको रोकने वाला जीवन में कोई नहीं है। जहाँ पर कृपा राम की होए तहाँ पर कृपा करे सब कोई। तो भगवान की यदि कृपा में प्राप्त हो जाती है तो अन्य दूसरी कृपाओं की हमें आवश्यकता ही नहीं होती है। इसलिए भगवान की कृपा प्राप्त करने के लिए अपने जीवन को आ, श्रेष्ठता का परिचय आपको देना पड़ेगा। आपको अपने चरित्र के प्रति और अपनी वाणी से संस्कारिक व्यवहारिक रहना पड़ेगा। तो निश्चित रूप से आप नई ऊंचाई को प्राप्त करेंगे, आप अपने जीवन के श्रेष्ठ लक्ष्यों को प्राप्त करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद हमें समय देने के लिए और बहुत बहुत शुक्रिया। और दर्शक भी कहेंगे शायद कि हम अब हमेशा अपडेट कर देते हैं, जो भी आने वाले त्यौहार हमेशा रहते हैं पूरे साल में और हम अपडेट देते रहते हैं। अगर कोई आप सवाल पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप हमें सवाल लिखकर भेज सकते हैं, हम गुरुजी से वो पूछने की कोशिश करेंगे अगली बार जब गुरुजी से हम लोग मिलेंगे। और जो भी सवाल हो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, जो भी सवाल है आपके मन में, किसी से भी रिलेटेड, आपको राशि ही पूछनी है वो भी लिख दीजिए, आपको जीवन में जो कठिनाइयाँ आ रही हैं वो भी लिख दीजिए, हम गुरुजी से पूछने की कोशिश करेंगे कि भाई उसका समाधान क्या हो सकता है। बहुत बहुत एक बार फिर से धन्यवाद आपका। और जितने लोग इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं प्लीज़ फॉलो कीजिए हमारे पेज को, शेयर कीजिए इस वीडियो को। और यूट्यूब चैनल पर जितने लोग देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिए। कैमरे पर है हमारे साथी जय सिंह राजपूत। बने रहिए NewsWala Network के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का।